So welcome students, welcome to GYAN WISDOM. Last class में हमने चैप्टर वन अकाउंटेंसी का लगभग लगभग ख़त्म कर लिया है। हमने रिसीप्ट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट देख लिया है, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट देख लिया है और कुछ और सम्स आने वाले हैं जो कि फ्यूचर में आएंगे एग्जाम का प्रॉब्लम, ठीक है, that is examination based जो भी प्रीवियस ईयर पेपर था उसका सॉल्यूशन हम करेंगे, लेकिन बाद में करेंगे। अगर उसका सॉल्यूशन चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट में बताना, तो मैं वो पेपर सॉल्यूशन करूँगा, ठीक है। नहीं चाहिए होगा तो कोई बात नहीं है, उसे हम बाद में देखेंगे, ठीक है। अब हम चैप्टर टू स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर टू जो कि क्या है, accounting for partnership फर्म, ठीक है। तो सबसे पहला क्लास है, तो यहाँ पर हम सिर्फ, अ, जो बेसिक्स हैं वो सब देखेंगे और क्या-क्या देखने वाले हैं वो सब देख लेते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर अभी स्लाइड दिखेगा। सो ahsec और cbse, अ, यूनिट टू क्या है, accounting for partnership फर्म, ठीक है। कितने मार्क्स के लिए है, five to eight five plus eight marks. इसका मतलब क्या हुआ, अ, यहाँ पर आपको एग्जाम में, अ, एक क्वेश्चन आ जाता है आपके पास फाइव मार्क्स का पीएल APPROPRIATION ACCOUNT का, असम के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। और एक होता है फाइनल अकाउंट जो कि टोटल एट मार्क्स का होता है, ठीक है। फाइनल अकाउंट हर साल ही आता है तो तो इंपॉर्टेंट है ही, हर साल के लिए ही, और उसका कोई ऑप्शन भी नहीं होगा, आपको करना ही पड़ेगा और जल्दी भी करना पड़ेगा, क्योंकि फाइनल अकाउंट एक एवरेज स्टूडेंट को, अ, थर्टी या ट्वेंटी टू थर्टी मिनट तो ले ही लेता है, ठीक है। तो आप इसे जितना जल्दी कर सको उतना अच्छा होगा, तो इसलिए उसमें अच्छा प्रैक्टिस करना है। और पीएल APPROPRIATION ACCOUNT पाँच मार्क के लिए आता है, ठीक है। सो अभी हम देखते हैं आगे की और क्या क्या है। In this class we will learn about, इस क्लास में हम क्या चीज़ पढ़ेंगे। सो वी विल पढ़ेंगे पहला number one, uh, meaning and definition of partnership, जो कि थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। Essential elements of partnership, partnership deed and agreement और agreement, rules applicable in absence of partnership, then format of PL APPROPRIATION ACCOUNT, meaning of PL APPROPRIATION ACCOUNT, ठीक है। और उसके बाद में हम ये सारा कुछ यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। सो सबसे पहला जो क्लास, सबसे पहला जो पार्ट क्या था हमारा, डेफिनेशन ऑफ partnership, ठीक है। partnership का डेफिनेशन क्या है। So students, as per section four, as per section four of, uh, Indian Partnership Act nineteen thirty two क्या बताया गया है कि partnership, the relationship between, partnership is defined as, इतना आपको लिख देना, उसके बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू करना है। The relationship between persons who have agreed to share the profits of the business carried on by all or any one of them acting for all, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्ड्स मार्क करना। पहला क्या था, relationship, that means partnership is a relationship between two और मोर पर्संस, पहला। दूसरा क्या बोला है, दूसरा बोला है who will share the profit between the persons. Persons word जैसे ही सुना, पर्सन नहीं है, क्या है, पर्सन्स है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक से ज्यादा आदमी होगा, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रिलेशंस होना चाहिए किसके बीच में, रिलेशनशिप होना चाहिए पर्सन्स, लोगों के बीच में, किस लिए, who have agreed to share the profits, जो क्या करेंगे, शेयर, अपने प्रॉफिट्स को शेयर करेंगे of a business carried on by all, जो कि सभी लोग बिजनेस कर रहे हैं, सभी लोग ऑल, Everyone will take part in the business, activities of the business, affairs of the business, और एनी वन ऑफ देम, या फिर कोई एक ही काम करे बट एक्टिंग फॉर ऑल, लेकिन वो सभी के लिए काम कर रहा होगा, ठीक है। सो आगे देखते हैं, persons who entered, persons who have entered into the agreement are called partners. हमें जानते हैं पार्टनर किसे कहते हैं, वो लोग जो कि partnership के AGREEMENT को साइन करते हैं। And the name under which they work, जिस नाम के अंदर में, जिस नाम के नीचे वो लोग काम करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, फर्म कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ए और बी ने अगर मान लो बिजनेस स्टार्ट किया तो in the books of A and B, ठीक है, that means A and B क्या हो गया हमारे लिए, फर्म हो गया, ठीक है। So A and B firm, Das and Datta and Datta firm, ठीक है। इस तरह से क्या होता है, partnership का दुकान का नाम रखा जाता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है एसेंशियल एलिमेंट्स, जो कि आपने डेफिनेशन देख लिया है बहुत ही अच्छा से, पूरा शुरू से एंड तक अच्छा है। देखो partnership का जो डेफिनेशन, जो भी बेसिक्स है ना, यहीं पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इवन जो प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी चाहिए वो भी हमारा हो जाएगा, थ्योरी तो हम कर ही रहे हैं। हाँ, राइट्स, ड्यूटीज, कैरेक्टरिस्टिक्स, ये तीन चीज़ आप देख लेना खुद से, ठीक है। ये आपको खुद से देखना होगा, अगर चाहिए होगा उसके लिए भी तो मुझे बताना, तो मैं उसका भी एक क्लास अलग से कर दूंगा, थ्योरी होगा पूरा, ठीक है। नाउ पहला एसेंशियल एलिमेंट क्या है, मिनिमम टू पर्सन। जैसा कि हमने डेफिनेशन में देखा था, रिलेशनशिप बिटवीन पर्संस मतलब कम से कम तो दो आदमी, मैक्सिमम कितना होता है, मैक्सिमम जनरल बिजनेस में बीस और बैंकिंग बिजनेस में दस होता है, ठीक है, मैक्सिमम। बट हमें मिनिमम कितना चाहिए, दो आदमी चाहिए, ठीक है। Then agreement between them, they should have an agreement between them, उनके बीच में क्या होना चाहिए कि AGREEMENT होना चाहिए। और AGREEMENT किस लिए होना चाहिए, that they will share the profits of the firm, ठीक है। और business must be carried on by all और any one of them acting for all, कोई एक ही आदमी सारा बिजनेस करे, काम करे, या फिर सारे लोग मिलकर काम करें। बट याद रखना कोई एक आदमी भी अगर बिजनेस कर रहा है तो उसका बेनिफिट सभी को मिलता है partnership के अंदर, ठीक है, एज पर एक्ट, ठीक है। Now what is partnership deed. अब देखो हमने partnership के बारे में जान लिया, अब partnership deed क्या होता है। Partnership deed basically is a document in writing, एक क्या एक तरह का डॉक्यूमेंट है, रिटर्न राइट, रिटर्न रहता है। क्या लिखा रहता है वहाँ पे, containing the terms and conditions as agreed upon among the partners. Partners ने जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन, जो भी अपने लिए टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री किया है, वो सारे बात ही वहां पर लिखे रहते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं rules applicable in absence of partnership deed. Partnership deed अगर ना हो, ठीक है, तो क्या क्या रूल, क्या क्या रूल चलता है, ठीक है। सो बेसिकली ये आपके थ्योरी के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर वन मार्क क्वेश्चन में पूछा जाता है। इसमें से आप प्रीवियस ईयर पेपर देखो तो इसमें से आपको वन मार्क क्वेश्चन आता हुआ दिखेगा, ठीक है। सो क्या क्या रूल एप्लीकेबल है। पहला रूल है, याद रखना ये एब्सेंस ऑफ partnership का बात कर रहे हैं, partnership deed का, ठीक है। लेकिन जब भी आपको पीएल अप्रोप्रिएशन का क्वेश्चन मिलता है, partnership deed का ही टर्म्स एंड कंडीशंस होता है, ठीक है। बट ये जो रूल्स है क्या है, एब्सेंस, मतलब अगर मान लो partnership deed नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल साइलेंट है, तब हम ये सब रूल लगाते हैं। पहला क्या है, that they will share profit and losses equally, that means partners को आधा आधा पैसा बांटना है, बराबर one is to one ratio में, ठीक है। नेक्स्ट है, a partner shall be entitled to interest of six percent per annum on the loans advance by him. जो भी लोन उसने फर्म को दिया है उसके ऊपर उसे कितना मिलेगा, छह परसेंट पर, पर एनम का क्या मिलेगा, एक इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, a partner is not entitled to any remuneration, कोई भी सैलरी, बोनस, कमीशन कुछ भी किसी भी पार्टनर को नहीं दिया जाता है, ठीक है। For taking part of the, for taking part in the conduct of the business, business का जो भी काम है उसके करने के लिए उसे कोई भी सैलरी वैलरी नहीं देना चाहिए, ठीक है। बट मैं फिर से बता दूं आपको क्वेश्चन में ये सब चीज़ रहेगा, दिया रहेगा, क्यों दिया रहता है अभी मैं बता दूंगा दो मिनट में, ठीक है। इसे कंप्लीट कर लेते हैं। A partner is not entitled any इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसी भी पार्टनर को interest on capital in absence of partnership नहीं मिलता है और कोई भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी चार्ज किया हुआ नहीं जाता है, ठीक है। चलो सबसे पहले इन सभी लॉज का हम लूप फॉल्ट निकालते हैं, क्या क्या लूप फॉल्ट है, इसमें क्या कमी है। पहला क्या बोला था कि बराबर बराबर बांटेगा, ठीक है। सोच के देखो, ए है एक आदमी और बी है एक आदमी, इसने दस रुपया लगाया, इसने एक हज़ार लगाया, ठीक है, बिजनेस में। अब वो partnership एक्ट ने क्या बता दिया कि आधा आधा बांट लो। मान लो प्रॉफिट हुआ सौ रुपया, अब इसको मिल जाएगा पचास रुपया, इसको मिल जाएगा पचास रुपया। क्या आपका दिल कह रहा है कि ये बात सही है, सही हो रहा है? आप बोलोगे नहीं बिल्कुल गलत है, ये कहाँ हज़ार रुपये लगाया था, दस रुपये लगाया तो पचास रुपये कैसे मिल सकता है, उसके रेशियो में पैसा मिलना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर हमको मिलता है हमेशा क्या, हर एक सम में एक partnership का रेशियो दिया रहेगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ठीक है, कैसे बांटा जाता है या फिर कैपिटल के बेसिस पे भी बांटा जाता है, वो बात की बात है, ठीक है। मगर ये जो मैंने बोला आधा आधा, ये कब होगा, साइलेंट जब रह गया तब, साइलेंट नहीं है तो वहाँ पर आपको क्वेश्चन में दिखेगा, ठीक है। ओके, दूसरा हमने क्या पढ़ा था, partnership shall be entitled to a interest of six percent per annum on loan advance by him. Suppose मान लो ऐसा एक समझना, मान लो ए बी सी डी चारों ने बिजनेस स्टार्ट किया, बिजनेस स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे क्या हुआ, ए चला गया अमेरिका, ये चला गया यूरोप और ये चला गया अपना विलेज, अपने गांव चला गया, ठीक है। सब अपना अपना काम में बिजी हो गया, बेचारा ए रह गया। इसने बिजनेस स्टार्ट किया था, सभी लोगों ने लेकिन स्टार्टिंग में पैसा दिया था, ठीक है। इसने बिजनेस स्टार्ट किया था, बिजनेस चलने लगा, लेकिन बीच में क्या हुआ, कुछ काम की वजह से बिजनेस ठप हो गया, डाउन हो गया, ठीक है। अब इसको क्या चाहिए था, इसमें कुछ फंड का जरूरत था, पैसा कुछ और फाइनेंस करना था। अब ये गया लोगों से मांगने, लोगों ने किसी ने नहीं दिया, तो इसने क्या किया, अपना ही पैसा लगा दिया, ठीक है। जैसे ही बिजनेस साल खत्म हुआ, ईयर एंड हुआ, ठीक है, क्या हुआ यहाँ पर ईयर एंड पे इन लोगों को प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट कितना हो गया, एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया, पकड़ लो प्रॉफिट हो गया एक लाख का। A B C, sorry A तो यहाँ पे था, बी सी डी तीनों के तीनों दौड़ के चले आए, ठीक है। तीनों ने आकर क्या बोला, सब के सब आगे आके क्या बोलते हैं, पैसा दो, मेरा प्रॉफिट का मेरा पैसा दो। क्योंकि एज पर एक्ट हमने क्या पढ़ा था कि पार्टनर, partnership में क्या होता है, कैरिड बाय ऑल और any one of them acting for all. That means कोई एक काम करे या फिर सभी लोग काम करे, ठीक है, सभी लोग काम करे या फिर कोई एक उन सभी के बदले काम कर रहा है, प्रॉफिट सभी को मिलेगा, ठीक है, प्रॉफिट सभी को मिलेगा, ऐसा था। अब ये लोग चले आए, चलो मान लो ऐसा हम यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर partnership का कोई भी रेशियो नहीं तय हुआ था, मतलब क्या हो गया, सबको बराबर मिलना चाहिए। तो मान लो अगर ये लोग हंड्रेड परसेंट कमाए तो ट्वेंटी फाइव सभी को मिलना चाहिए था, twenty five, twenty five, twenty five, ठीक है। क्या आपको लग रहा है कि यहाँ पर जस्टिस हुआ है? क्या ए के साथ जस्टिस हुआ क्या? पहला बात देखो, प्रॉफिट तो उसको मिला ही है, बट उसका एक लाख रुपया उसको मिल जाएगा, मगर अगर वही एक लाख रुपया अगर वो बाहर दिया होता कहीं पे तो उसे क्या मिलता है, एक अच्छा खासा इंटरेस्ट मिलता। मगर उसने चूंकि बिजनेस में लगाया तो ये लोग तो कुछ पैसा देना नहीं चाह रहा है, ठीक है। सो इसलिए लॉ ने एक इन लोगों इस ए के लिए सोचा और क्या बताया कि ऐसे तो बेईमानी हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर क्या कर दिया, लॉ ने यहाँ पर तो बचा दिया, यहाँ पर ए को सिक्स परसेंट पर एनम देने का एक रूल बैठा दिया गया, ठीक है। मतलब छः percent per annum in absence of partnership deed, अगर कोई भी लोग अगर अपना फर्म में अगर एडवांस पैसा दे दे, मतलब अगर एडवांस लोन दे देता है फर्म को, तो वहाँ पर उसे सिक्स परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। ओके, ये बहुत ही सिंपल से बात था, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं था, ये ईमानदारी का बात हुआ, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं नंबर पॉइंट नंबर हमने थ्री जो देखा था, क्या देखा था, partner is not entitled any remuneration, कोई रेमुनरेशन नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। फिर वही केस लेते हैं ए बी सी डी, ठीक है, ये लोग सब चले जाते हैं बाहर, बच गया ए, ए ने बिजनेस चलाया, ठीक है, साल भर खत्म हुआ, जैसे प्रॉफिट का बारी हुआ ये लोग सब दौड़ के चलाया, मेरा पैसा दो, ठीक है। क्या ए को अच्छा लगेगा? क्या ए के साथ जस्टिस हुआ? नहीं हुआ। ए ने साल भर काम किया तब वो प्रॉफिट अर्न किया है, जो कि अभी ये लोग सब बांटने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हमेशा क्या मिलेगा कि एक पार्टनर जो होता है, किसी एक पार्टनर को किसी को कमीशन मिलता है, किसी को सैलरी दिया जाता है उसके वर्क के हिसाब से, ठीक है। सो यहाँ पर क्या हो गया, ए को सैलरी एक मिलना चाहिए चूंकि उसने ज़्यादा काम किया था, ठीक है। तो इसके लिए लेकिन एक बात क्या है कि Partnership Deed में पहले ही लिखा होना पड़ेगा, ठीक है, ये नहीं है कि बाद में झगड़ा करके हम नहीं ले सकते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, किसी को भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देना है। अब देखो ये कितना बड़ा गड़बड़ होने वाला है वो देखो अभी, ठीक है। सपोज मान लो सेम वही केस फिर से लेते हैं, ए बी सी, अभी तीन ही रखते हैं, ठीक है। और मान लो इसने लगाया दस रुपया, इसने लगाया सौ रुपया और इसने लगाया हज़ार रुपया, ठीक है। अब आप बोलोगे कि यहाँ पर इस तरह से कैपिटल लगाया, इन लोगों ने Partnership में आया, बिजनेस स्टार्ट किया, क्या बोला था कि नो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, मतलब कोई भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किसी को भी नहीं मिलेगा, ठीक है। दस रुपया वाला को अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिला कोई दिक्कत नहीं है, सौ रुपया वाला को नहीं मिला कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसने तो सबसे ज़्यादा पैसा लगाया था, जो प्रॉफिट होगा वो तो सभी बांट लेंगे, मान लो आधा आधा बराबर ही बांट रहे हैं, बट जिसने ज़्यादा पैसा लगाया उसको कुछ ज़्यादा तो मिलना चाहिए, तो वो कैसे मिलेगा, वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का भी आपको एक क्लॉज मिलेगा, नॉर्मली फाइव परसेंट सिक्स परसेंट ही रहता है, ठीक है। ओके, लास्ट में क्या देखा था, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, और वो कितना गलत काम करने वाला वो देखो आप। सपोज मान लो ए बी सी तीनों सबने बिजनेस स्टार्ट किया था, ठीक है, सबने एक एक लाख रुपया लगाया, ठीक है, और सोच के देखना ये लोग सब किसी काम में अपना बिजी हो गए, ठीक है, और ए के ऊपर बिजनेस रह गया सारा, और ए ने क्या किया, बड़े आराम से इस तीन लाख रुपया को लोन के रूप में ले लिया, ठीक है, क्योंकि पार्टनर जो है अपने फर्म से लोन भी ले सकता है, ठीक है। सो इसने क्या किया, धीरे धीरे ड्राइंग के रूप में, क्या चीज में, ड्राइंग के रूप में, लोन नहीं ड्राइंग के रूप में सारे पैसे को निकाल लिया, ठीक है। तीन लाख को निकाल कर और ये अपना एक सेपरेट बिजनेस करने लगा, अपना एक काम करने लगा, ठीक है, ओके। और जैसे ही साल खत्म हुआ तो अब बी और सी आ गए, ठीक है, और आकर बोलते हैं कि भाई लाओ प्रॉफिट, पैसा लाओ। प्रॉफिट क्या हुआ, तो ये तो बता दिया कि लॉस हो गया पहला बात, तो बोला कि तीन लाख रुपए हम लोगों ने लगाया था, लॉस कैसे हो गया? तो ये बताया कि देखो तुम लोग तो था नहीं, तो मैंने क्या किया, वही पैसा फर्म से मैंने लोन ले लिया, लॉ के हिसाब से करेक्ट है, मैंने लोन ले, लोन ले लिया और लोन को मैंने क्या किया, अपना एक नया बिजनेस में डाल दिया, वहां से मैंने अर्न किया, ठीक है। अब इसमें जो भी प्रॉफिट हुआ है तो मेरा प्रॉफिट है, इसमें से मैं तुम्हें क्यों दूं, बात समझ रहा है ना। तो अब दिक्कत क्या हो गया, बी और सी के साथ हो गया बेईमानी, ठीक है। तो अगर ये रूल अगर रहे कि no interest on drawing will be charge, तो कोई भी पार्टनर कितना भी पैसा निकाल लेगा और कोई इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा उसे, ठीक है। फ्री फंड का पैसा है, पैसा लिया और बाद में पैसा ही रिटर्न करना है, मतलब कि बाद में जैसे साल भर इसने प्रॉफिट किया, मान लो ट्वेंटी फाइव परसेंट अर्न कर लिया और इसने क्या किया, ले लो अपना तीन लाख रुपया या दो लाख रुपया जो भी तुम्हारा फर्म का था, बस समझ आया ना। तो इसलिए यहाँ पर ये रूल के लिए भी आपको अगेंस्ट में एक क्लॉज मिल जाएगा, जब भी आप सम्स करोगे तो ऐसा क्लॉज आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा I guess, ठीक है, ओके।
चलो सो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, नेक्स्ट है accounts to be prepared by the firm. क्या क्या अकाउंट बनता है, तो चार तरह के अकाउंट बनता है। पहला तो है हमारा ट्रेडिंग अकाउंट, पहला क्या है ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा क्या है पीएल अकाउंट, दूसरा क्या है हमारे पास में पीएल अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में पीएल APPROPRIATION ACCOUNT, ठीक है। और उसके बाद क्या आता है बैलेंस शीट। अब देखो ट्रेडिंग अकाउंट आपने ऑलरेडी एच एस फर्स्ट ईयर में किया था, पीएल अकाउंट आपने एच एस फर्स्ट ईयर में किया था, ठीक है, बैलेंस शीट भी आपने किया था, बस पीएल APPROPRIATION नहीं किया है, तो उसी के बारे में अभी हम लोग को थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। नाउ एक बात बता दो, ट्रेडिंग अकाउंट AHSEC वालों को नहीं बनाना पड़ता है क्योंकि उनके प्रॉब्लम में नहीं आता है अब, ठीक है। पहले बहुत पहले आया करता था, जब तेरह बारह माह का जब क्वेश्चन हुआ करता था, अब नहीं आता है। अब आपके लिए सिर्फ क्या है, ट्रेडिंग अकाउंट आएगा एक, और ट्रेडिंग नहीं आएगा, पीएल आता है, पीएल अप्रो और बैलेंस शीट आता है आठ मार्क के अंदर में, ठीक है। ट्रेडिंग का ग्रॉस प्रॉफिट आपको ऑलरेडी दिया रहेगा प्रॉब्लम में, ठीक है। तो चलो पीएल अप्रो देखते हैं क्या होता है। PL profit and loss appropriation account. So profit and loss appropriation account is an extension of profit and loss account. ये क्या है, जस्ट पीएल अकाउंट के ऊपर ही एक एक्सटेंशन है, मतलब उसी को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। It shows the distribution of profit after adjusting certain transactions. कुछ ट्रांजैक्शंस को, that means all, uh, partner related transactions को एडजस्ट करने के बाद में जो भी प्रॉफिट और लॉस होता है वही ये दिखाता है, ठीक है। Transactions are not charge against profit but are appropriation of profit. असल में जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं वो प्रॉफिट के अगेंस्ट चार्ज नहीं किए जाते हैं, वो अप्रोप्रिएट किए जाते हैं प्रॉफिट को, ठीक है। कैसे होगा मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है दे आर, uh, दे आर क्या क्या है transaction, they are interest on capital, interest on loan, interest on drawings, partners remuneration. जैसा कि मैंने आपको बताया सारा का सारा क्या होता है, पार्टनर से रिलेटेड ट्रांजैक्शन से पीएल APPROPRIATION में आते हैं, पार्टनर से रिलेटेड ट्रांजैक्शन से पीएल APPROPRIATION में आते हैं। और होता क्या है, प्रॉफिट में से, ठीक है, प्रॉफिट से क्या किया जाता है, दैट मीन्स नेट प्रॉफिट से, अ, जो भी ट्रांजैक्शन, जो भी पार्टनर का जो भी पैसा बनता है वो दे दिया जाता है, और जो बच जाता है वो क्या बचता है, शेयरेबल प्रॉफिट, जो भी पार्टनर्स का जो भी शेयर होता है वो निकल जाता है बाद में, ठीक है, okay. Uh, so and adjustment entries are shown in PL appropriation account. और यहाँ पर क्या होता है, पीएल APPROPRIATION ACCOUNT में हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करना होता है। इसका जर्नल एंट्री भी होता है, आपको बुक्स में मिल जाएगा, या फिर जब अभी हम, अभी जब हम, अ, इसका लेजर देखेंगे, पीएल APPROPRIATION ACCOUNT का जब हम फॉर्मेट देखेंगे तो वहाँ पर आपको ये भी समझ में आ जाएगा, ठीक है, अ, कैसे जर्नल एंट्री बनना है। उसके बाद में क्या था, अ, PL APPROPRIATION and the balance of net profit after adjustment of the above transactions is distributed among the profit, among the partners. That means shareable profit, distributable profit जो है ये सारे transactions partner से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को खत्म करने के बाद आता है, ठीक है। चलो, so format of PL APPROPRIATION ACCOUNT. अब मेरा काम स्टार्ट होता है कि पीएल APPROPRIATION ACCOUNT का फॉर्मेट कैसे बनता है, ठीक है। सो ओके स्टूडेंट, चलिए हम देखते हैं पार्टनर्स, अ, पीएल APPROPRIATION ACCOUNT का फॉर्मेट कैसा होने वाला है, ठीक है। और अभी आपको ये पूरा का पूरा याद भी हो जाएगा, मैं उस तरह से भी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सो चलो, ये हमने एक लेजर बना लिया, ठीक है। फाइव मार्क्स के लिए होता है तो छोटा सा लेजर ही बनता है, हाफ पेज का लेजर बनेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या लिखना है आपको पता है, इन द बुक्स ऑफ ठीक है, डॉट डॉट डॉट। हमने क्या बनाना है अभी, profit and loss appropriation account, ठीक है, आप पूरा ही लिखना, ठीक है, पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, और ये क्या है, for the year ended, for the year ended, ठीक है, इतना हमने लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर पार्टिकुलर्स अमाउंट, पार्टिकुलर्स अमाउंट, ठीक है, ओके, ये हो गया। अब हमें स्टार्ट करना है, ये हमारा इधर में क्या हो जाएगा डेबिट, और ये क्या हो गया मेरा क्रेडिट, ठीक है, ओके। नाउ याद रखना हमने क्या बोला था, आपको क्या क्या बनाना था, पहले ट्रेडिंग बनता है, फिर क्या बनता है पीएल बनता है, फिर क्या बनता है पीएल एप्रो बनता है, ठीक है, फिर क्या बनता है पीएल एप्रो। सपोज मान लो ऐसा हुआ कि पीएल अकाउंट में दो चीज हो सकता है, या तो प्रॉफिट या फिर लॉस। अगर लॉस हुआ तो आप अप्रोप्रिएट किसे करोगे, अप्रोप्रिएट करने का मतलब एडजस्ट किसे करोगे, बांटोगे किसे। तो जब लॉस हो गया तो फिर पीएल एप्रो बनने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, तो प्रॉफिट के केस में ही बनेगा, ठीक है। अगर प्रॉफिट के केस में बनेगा तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, प्रॉफिट किधर आता है पीएल अकाउंट में, याद करो पीएल अकाउंट अगर है मान लो, तो इसका प्रॉफिट किधर आता है, इस साइड में आता, ठीक है ना, टू नेट प्रॉफिट बीडी याद होगा, नेट प्रॉफिट सीडी इधर में आता, तो ये बाई में चला जाएगा, बाई नेट प्रॉफिट, ठीक है, और चूंकि ये ओपनिंग बैलेंस है तो क्या होगा हमारा बीडी, ठीक है, so by net profit BD, या फिर आप क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो बाई पीएल अकाउंट, ठीक है, profit and loss account से आया, क्या आया, जो भी पैसा आया वो हम यहाँ पर लिख देंगे, ये मेरा क्या है, ये है मेरा प्रॉफिट, ठीक है, उस साल के लिए। जनरली पीएल एप्रो वाले क्वेश्चन में आपको ये वाला चीज़ पहले ही दिया रहेगा, ठीक है, ओके। उसके बाद में अब आते हैं इधर में, अब याद रखना मैं आपको बता दूं यहाँ पर इधर में क्या रिकॉर्ड होता है और इधर में क्या रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो देखो इधर में रिकॉर्ड होता है वो चीज़ जो पार्टनर को मिलता है, ठीक है, किसको मिलता है, पार्टनर को मिलेगा। इधर में क्या मिलेगा, जो चीज़ पार्टनर को मिलने वाला है, मतलब जिससे पार्टनर का बेनिफिट हो, ठीक है, जिससे पार्टनर का, इसका जिससे बेनिफिट होने वाला है, ठीक है, ओके। और इधर में क्या आता है, इधर में आता है, इधर में वो आता है जिससे पार्टनर से मिलने वाला है, पार्टनर से, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें फर्म का फायदा होता है, ठीक है। अब देखना मैंने क्या बोला, पार्टनर को, यहाँ पर जिसमें पार्टनर को पैसा मिलना है तो पार्टनर को क्या मिलता है, पार्टनर को मिलता है interest on capital, so to interest on capital, ठीक है। यहाँ पर जनरली आपके पास ए और बी रहता है, तो ए और बी हम लोग क्या करेंगे, उसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, और कैलकुलेट करने के बाद में इन दोनों को जोड़कर हम यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। उसी तरह से फिर क्या मिलेगा, टू सैलरी, पार्टनर सैलरी या फिर सैलरी टू पार्टनर, तो सैलरी टू पार्टनर, ठीक है, टू मान लो salary to A, salary to B, या फिर to A's salary B salary, ठीक है, टू कमीशन, कभी कभी क्वेश्चन में आपको कमीशन दिया जाएगा तो टू कमीशन टू पार्टनर, ठीक है, टू आ, कोई और पैसा मान लो दिया गया हो इन लोगों को, किसी भी तरह का रेम्यूनरेशन, किसी भी तरह का बोनस पकड़ लो, बोनस मिला है तो बोनस रहेगा टू पार्टनर, ठीक है। तो ये सारे के सारे किधर आ गए, इधर में आ जाएंगे, जो भी ए और बी जो भी होगा उसे हम कैलकुलेट करके यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अच्छा, ये सब क्या हो गया, पार्टनर को मिलने वाला पैसा, ठीक है। नाउ पार्टनर से मिलने वाला पैसा क्या होता है, पार्टनर से मिलने वाले पैसे में आता है बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। बहुत रेयर, बहुत ही कम क्वेश्चन में आपको ये मिलेगा, ठीक है, बहुत ही कम क्वेश्चन में क्या मिलता है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, ठीक है।
इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पार्टनर से मिलता है, पार्टनर, पार्टनर ने ड्राइंग किया, पार्टनर ने पैसा निकाला, तो पार्टनर को क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ब्याज देना पड़ेगा, तो पार्टनर से पैसा गया, ठीक है। सो पार्टनर का, पार्टनर से पैसा जा रहा है, ठीक है, पार्टनर से पैसा जा रहा है तो वो इधर रिकॉर्ड होगा। पार्ट-, पार्टनर को मिल रहा था इधर में, ये सब चीज पार्टनर को मिलता है, ये सब पार्टनर से मिलता है, याद रहेगा हमेशा, ठीक है। अभी आपको इसका जनरल एंट्री याद हो जाएगा अगर आपने ये समझ लिया सिर्फ तो, ठीक है। फिर से हम बताएंगे, इसको रिवाइज भी करेंगे। एक और चीज होता है जो क्या होता है, जनरल रिजर्व का पैसा, तो to transferred to general reserve, ठीक है। जनरल रिजर्व में अगर कोई पैसा ट्रांसफर हो, ठीक है, तो वो यहाँ पर आता है, ठीक है, in case of PL appropriation account, ठीक है। सिंस uh, ये एक अदर टर्म है, ठीक है, इसको आप बस अभी यहाँ पर इतना ही रखो कि ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। फाइनल अकाउंट को लेकर इसका कुछ अलग, अ, ये होगा, बस पीएल अप्रो के लिए आपको याद रखना है ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व हमें इधर रखना है, क्योंकि ये पैसा किसे मिलने वाला है, पार्टनर को ही मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर रहेगा, हो गया। उसके बाद में क्या करते हैं, हम इसे अब बैलेंस कर देंगे, ठीक है। सो बैलेंस कर देते हैं इसको। अब जैसे आप बैलेंस करोगे क्या होगा, आइदर पैसा इधर आएगा या फिर इधर आएगा। अगर इधर पैसा आया तो क्या होगा, to share of profit, share of profit. अगर इधर आया तो क्या होगा, बाय शेयर ऑफ लॉस, ठीक है, ठीक है। इतना लिखकर उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी है, मान लो ए है तो ए का कैपिटल अकाउंट, ठीक है, ए कैपिटल अकाउंट, ठीक है, या फिर A current account, current account भी हो सकता है, कैपिटल अकाउंट भी हो सकता है, ठीक है। उस तरह से यहाँ पर भी ए और बी, ठीक है, कैपिटल या फिर करेंट कुछ भी हो सकता है, कैपिटल या फिर करेंट कुछ भी हो सकता है, जो भी होगा उसे हम क्या करेंगे, बांट कर दे देंगे, ठीक है। ए है, बी है, कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर भी बी का भी हो सकता है, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, इसको बैलेंस करेंगे, बैलेंस करके जो भी पैसा आएगा उसे क्या करेंगे, हम बांट देंगे, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसमें से याद रखना कोई एक ही होता है, या तो इधर आएगा पैसा या फिर इधर आएगा पैसा, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि to A's capital account, to B's capital account, ठीक है, by A's capital account, by B's capital account, bracket में लिख दो share of profit transferred, share of loss transferred, इस तरह से, ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हो, मतलब अप एंड डाउन कैसे भी लिखा जा सकता है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। एक बार हम इसे रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है आने वाले सम में, ठीक है। फिर से मैं बता रहा हूँ, याद रखना, हमेशा के लिए याद रह, रह जाना चाहिए, ठीक है। देखो ये एक नॉमिनल अकाउंट है, कौन सा अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है। Nominal account is credited by profits, ठीक है, एंड डेबिटेड बाय लॉसेस, ठीक है। सो यहाँ पर देखो प्रॉफिट आ रहा है तो क्या हुआ, क्रेडिट हुआ है, ठीक है। अब हम partnership फर्म की तरफ से देख रहे हैं, partnership फर्म की तरफ से, ठीक है। सो ये मेरा, मैं क्या हूँ, partnership फर्म हूँ, मेरे लिए पैसा आया इधर, ठीक है, पैसा आ रहा है ना, इंटरेस्ट पार्टनर्स मुझे पैसा देंगे तो ये इधर आया क्रेडिट में, ठीक है। मुझे पैसा देना है तो मैं तो फर्म हूँ, मेरे लिए लॉस हो रहा है तो मेरे लॉस किधर, इधर रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो देखो ये सब लॉस जो है इधर रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल पीएल के जैसा काम कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल पीएल के जैसा काम कर रहा है। सो सिंपली क्या रखना है, PL appropriation account by side से स्टार्ट होगा, बाय नेट प्रॉफिट या फिर बाय पीएल अकाउंट, इस तरह से हमने लिख दिया बाय नेट प्रॉफिट बीडी। उसके बाद में अगर ड्राइंग है तो ड्राइंग कौन देता है, ड्राइंग, आ, क्या बोला मैंने कि इधर में पार्टनर को मिलना है, इधर में पार्टनर से मिलना है, तो पार्टनर से मुझे पैसा मिलेगा, ठीक है, तो हम क्रेडिट साइड में रखेंगे। Salary, remuneration, commission, interest on capital, ये सब फर्म को देना होता है, किसको, पार्टनर को देना होता है, ठीक है, पार्टनर को पैसा मिलने वाला है तो ये सब इस साइड में आ जाएगा, डेबिट साइड में आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही इजी तरीका से बेसिक्स हमने देख लिया, ठीक है। इधर में पार्टनर का गेन, इधर में पार्टनर का लॉस। हाँ, एक और टर्म आप याद रख सकते हो, इधर में क्या है, पार्टनर का गेन है इधर में, ठीक है, इधर में क्या है, पार्टनर का लॉस का बात हो रहा है, ठीक है। कोई भी ऐसा अगर चार्ज होता, मान लो कोई फाइन चार्ज होता, हालांकि ऐसा होता नहीं है ट्वेल्व लेवल के क्वेश्चन में, अगर होता तो भी इधर ही आता, ठीक है। सो इस तरह से हमने क्या देख लिया, पीएल अप्रोप्रिएशन का टोटल फॉर्मेट को कवर कर लिया। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रहता है तो नीचे कमेंट में करना, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम इसका एक प्रॉब्लम सम लेंगे। प्रॉब्लम सम कितना जल्दी चाहिए नीचे कमेंट करो, ठीक है। कमेंट जितना जल्दी आएगा उसके उतना ही जल्दी हम क्या करेंगे, जो प्रॉब्लम सम है वो भी बना देंगे, ठीक है। सो चलो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, बाय बाय। कैसा लगा क्लास जरूर बताना, ठीक है, और thank you, मिलते हैं अगले क्लास में। और फर्स्ट टाइम अगर आए हो चैनल पर तो चैनल को क्या करना, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। और आप चाहो तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, जहाँ पर आ, कोई भी क्वेश्चन ऐसा कुछ भी होता है तो वहाँ पर हम स्टूडेंट से डिस्कस कर सकते हैं, कर सकते हैं, ठीक है, करते हैं। और ये सब जो वीडियोस हैं या क्लासेस है आपको पहले भी मिल जाता है, ठीक है। और अगर आपने क्लास ट्वेल्व का, अगर आप इंग्लिश का ग्रामर का कोर्स लेना चाहते हो यहाँ से, ठीक है, तो आप वो भी खरीद सकते हो। टेंस का मैंने कोर्स बनाकर डाला है, एक मिनिमम अमाउंट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके एक बार चेक करना, ठीक है। So bye bye.
Subscribe करें GYAN WISDOM चैनल को और बेल आइकन क्लिक करें लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।